हेलो फ्रेंट स्वागत हैब का मेरे यूट्यूब चैनल में और आज में हम अन्बॉक्सिंग करने वारे हैं 25 विटर्स हिंद वेर के घीजर की तो चलिए हैं हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यह मैंने फिलिपकार्ड से परचेस किया है तो जैसे देखते हैं पैकिंग बहुत ही अच्छी की गई है साइड में चारों तरफ कार्डबोर्ड लगा हुआ है और इस वीडियो में आपको एक चीज और बताना चाहूंगा कि जब भी आप घीजर को पचेस करें और इसको इंस्टॉल करें तो क्या-क्या चीज़े अपने ध्याम में रखे लें क्यों मैं आपको आखरें बताऊंगो क्या दिक्कत आई थी मेरको तो चली हम इस वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं तो जैसे आप देख रहे हैं मैंने इस बॉक्स को अन्रैप कर लिया और बॉक्स के उपर देशते हैं गीजर की फोटो बनी है और सेवन येर्स की वरांटी टू य मैंशन की गई हैं एक तरह देखते हैं यहां पर स्टीकर लगा हुआ है जहां पर इसका मोडर नंबर वगएरा और इसका मर पी लिखा हुआ है 8090 मगर आपको यह ऑनलाइन 5000 कुछ पढ़ जाता है मैं आपको लिंक दिस्क्रिप्शन में देदिए चेक कर लिजेगे आप और यहां देखते हैं आप यहां पर टेप लगी कंपनी थुरू और यहां पर लिखा है क्वाल्टी एंश्योड तो चली है और देखते हैं बॉक्स के साइड में भी कुछ मैंशन कीए इसकी स्पेसिविकेशन ग्लास लाइन टैंक है इसका और टू किलो वाट कॉपर हीटिंग अलिमेंट और इस साइड भी कुछ लिखाव है रॉबस्ट कंस्ट्रक्शन जो की सबसे सस्ता गीजर है यह ABS बॉड़ी के अंदर क्योंकि आप सस्ते गीजर मिल जाता है 5000 से मगर मैटर बॉड़ी के अंदर होता है तो यह ABS बॉड़ी के अंदर है और इसका निचे दिखके म अंदर वरंटी आपको seven years की maximum मिलती है two years elements के उपर मिलती है तो सबसे दर वरंटी इसकी मिलती है आपको seven years की तो चली इसको हम box को open कर लेते हैं सबसे उपर हमें manual guide मिलती है तो मैं इसको निकाल लेता हूं गीजर को इसके लिए आपको दो बंदों की जुरत पड़ेगी निकालने के लिए अकेले मत करना कभी नुकसान हो सकता है कई बर तो जैसे देख रहे हैं इसको मैं unwrap कर लेता हूं तो जैसे द सेफटी वॉल के लगाया हुए और एक inlet आउटलेट पॉइंट है अब देखते हैं यह सेफटी वॉल साथ में मिलते हैं यह आप लगाते हैं जो कि मैं आपको इंस्टॉलेशन में दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर को इंस्टॉलेशन complete guidance मिलेगी गीजर की देखते हैं कि थ्री पिन सॉकेट के अंदर लगेगी जिसेते साइड में हमें कस्टमर का नंबर मेंशन किया गया है और फाइव स्टार रेटिंग है यह और कॉशन भी लिख तो देख रहे हैं उपर के तब से भी अच्छा लगता है ग्रे कलर की कलर के अंदर है एब्स बोडी है पूर करते हैं इसको यह देखिए जो इन्सुलेशन है उपर की साथ में अच्छी तर प्रॉपर चिपकी नहीं हुए अब यह मैं कस्टमर केको मैंने फॉन करा हुआ इंस्ट्रालेशन के लिए तो मैं उनसे पुछूँ आई कि क्या प्रॉल्लम है तो मैं आपको उताऊंगा उसक और इस घीजरिंदर आपको इंस्ट्रालेशन फ्री मिलती है तो इस बात का धğiन रख सकते हैं कश्मे के में आप फोंग करके इंस्टलेशन फ्री ले सकते हैं और फ्रेंट्स हमें साथ में यूजर मैनुमर गाइड मिलती है जो कि आप जुरूर पढ़ें इसको यूज करने से पहले जो कि बहुत है जोड भी दिख रहा है और देखिए यह वाज भी कर रही है देखिए और यह उपर से भी वाज कर रही है चूँ चूँ यह देखिए तो फ्रेंस यह आप पता नहीं कि यह बोडी इस तरीके से ही या इसके अंतर मैनुफेक्टरिंग डिफेक्ट है या कंपनी ने इस तरीके से ही बनाई है बोडी तो इसके बारे में आपको मैं एंड में बताऊंगा वीडियो के तो जिसके देख रहे हैं आप यह इस तो चलिए तो तो इसके इंस्टरेशिन स्टार्ट कर लेते हैं यह टेक्नेशन हमारे हिंद्वेर कंपनी धूरूर्य के घरेएं कि इसके इसका इनसपी लक़ा रहे हैं है इसके उपर सेफटी वाल लगा रहे हैं यह हमारा इंडेट पॉइंट पर लगता है जैसे कि मैंने आपको पहले पिछली वीडियो में बताया गया इसके बारे में जिसमें मैंने औरेंट वगरा सबके वीडियो नहीं सब में इंस्टोरेशन सेमी होती है और यह दो पॉइंट वाल वगरे नहीं लगा हुए पहले तो आपको यही परचेस करने पड़ेंगे साथ में आपको कुछ नहीं मिलेगा पीवी कॉनेक्शन पाइप सीपी निपल और एक्स निपल अगर आपने आपने परचेस करने तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो आप उस के बारे में पूछा था कि बॉड़ी इसकी ऐसी होती है तो इन्होंने का था कि बॉड़ी इसकी ऐसी होती है मगर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा कि गीजर के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती है तो आप वीडियो में बने रही है आपको म पिछे फ्लेंज भी हमें अपनी सब कुसमान हमारा परचेस करना पड़ेगा और हिंद बेर के अंदर एक और चीज है कि हमें सिर्फ सेफटी वाल मिलता है साथ में और यूजर मैनुवर गाइट कोई साथ में गिट्टी वगरा नहीं मिलती है पेच वगरा तो जैसे देख सकत नहीं होते हैं उसके निशान लगा देते हैं जिसी हमारी मार्किंग कर लिए और छस्त्ते भी Weird में लेते हैं कि ज़्यादा कि ऑपड़ ना चबेएगी ज़र उसके बास हम द्रिल मशिन से दो डिल मारें गे पहले मारेंगे इस के अंदर हमारी लुह की की Дी आती है आपको मार्केट से मिल जाएगी दस रवे गिट्टी होती है बड़ी वाली जो कि आपके AC वगैरा के अंदर जो स्टैन्ड में लगती है गिट्टी लोहे की वो वही लगती है तो वो आपको मार्केट से 25 करने पड़ेगी साथ में वो भी नहीं किसा अपने मार्किंग करनी है। एक हमने शेद मार ली है इसको 6 से माप ने हैं और दुसरे मार्किंग करने लिए उसको भी 6 से माप यहींगे जिसे कि proper height पे लगे गीजर दिखिए गीट्टी हमने tight कर ली है और इसके अंदर पेच होता होता है उसको लूज करकर हम पत्ती जो हमारी लगिये गीजर उसको उसके उपर हैंग कर देंगे पेज को भार निकाल गर यह देखे पेज के उपर हमने हैंग कर दिया है और पेज को उपर से हम टाइट कर देंगे यह देखे इस देखे से अच्छी दर प्रॉपर ली इसको टाइट करना है जिससे कि यह अच्छी दर फिक्स हो जाए यह देखे इसकी थोड़ी इंस्टलेशन डिफरेंट है बाकी गिजर से क्योंकि यह गोल वाला है थोड़ा अलग है तो देखे अब देखे निचे हमने टेप लगाएंगे और यहां पर हम पीवी कनेक्शन पाइब है यह अपने गिजर के परचेस करने मार्केट से या ऑनलाइन मैं आपको लिंक रिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे सारा समान का आपको देखे पीवी कनेक्शन पाइब को हमने जोड लेना है यह इनलेट है पीवी कनेक्शन लगा लिए अब दूसरे में भी हम ऐसी पीवी कनेक्शन पाइब कोоров क्या तौ इस तब्लगे के समने को प्रॉपरिल करलेना नं तो देखिए एपिसपौोपर वुटी कर लिया स्व chat कर लिया है ये घीजर को अधरlish ко質 भीस बॉड़ी के अंदर सबसे श्पता गींजर है यिस blue डीजाईन के अंदर आपको अगर अगर अपने ABS बोडी के अंदर ही लेना है तो यह आपको सबसेच सस्ता है गीजर और अपने परचेस करना तो लिंक डेस्क्रिप्चिप्शन है मिल जाएगा आपको इसली आप प्रचेस कर सकते हैं और वरांटी वगरा सब मिलती हैं आलने प्रचेस करने में ऐसा कुछ नहीं होता कि आपको वरांटी वगरा नहीं मिलती है तो फैंट जैसे देखरें गीजर इंस्टॉल हो चुका है और जो इंपोरेंट पॉइंट था मैं उसके बारे में आपको पताना चाहूंगा कि जब भी आप गीजर को इंस्टॉल करवा लें तो उसके अंदर हमेशा चेक कर लिजेए कि कोई भी लीकेज में तो जो उसका थर्मोस्टेट होता है जो जो इसको रिप्लेस करवा कि द्वारा नया मुंगाया है और फिर इसको जो मैंने इस्टॉल किया तो चेक किया थर्मोस्टेट की आटोमाटिक कट लग रहा है या नहीं लग रहा है जब तेमपरेचर अगर मिनिम्म पर रखेंगे तो पानी गरम कम होएगा अगर मीडियम रखेंगे तो थोड़ ज्यादा होएगा और मैक्सिम ज्यादा गरम होए अगर थर्मोस्टेट काम नहीं कर रहा है तो पानी आपका मिनिम्म के आप भी मैक्सिम टेंपरेचर गेन करेगा जब देख रहे हैं मैंने ओंग कर ली है ग्रीन एंड तो जब भी आपका टेंपरेचर रीच हो जाएगा तो ग्रीन लाट बंद हो जाती है रेट सिरफ पाव मैंने कमेंट करके पूस सकते हैं मैं और भी गीजर्स की वीडियो मुना रखी है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा